तो इस देश के अंदर ये वही लोग हैं जो आज मूछ रखने पर जल जाते हैं, जो उस वक्त पर बाबा साहेब के पढ़ने से डरते थे, क्योंकि उन्हें पता है एक अकेला अंबेडकर पढ़ा तो इस देश के अंदर करोड़ों का जीवन सुधर गया, और आज ये करोड़ों लाखों पढ़ेंगे तो हमें जगह जगह पर कदम कदम पर चुनौती देंगे, क्योंकि शिक्षा जो है चुनौती देती है, सवाल पैदा करती है। इसलिए वो सोचते हैं कि ये शिक्षित होंगे तो घोड़े पर भी चढ़ेंगे, ये मूछें भी रखेंगे, ये जूते भी पहनेंगे, कोट सूट भी पहनेंगे, ये अच्छी बातें भी करेंगे, ये ज्ञानी भी बनेंगे, ये ब्रिलियंट होकर के हमें जगह जगह हर क्षेत्र में हमें चुनौती देंगे, हमें हमारे लिए चैलेंजेस बड़े होंगे। तो वो चाहते नहीं, वो रेस में अकेले गधे दौड़ना चाहते हैं और घोड़ों को लाने से पहले उनकी टांगें तोड़ देना चाहते हैं।
पिछहत्तर साल के दौरान महिलाओं को कितनी आज़ादी मिली है और कितनी तरक्की करी है देश में?
महिलाओं की यही तरक्की है कि अभी आपको मणिपुर की घटना, जहां पर महिलाओं को नग्न करके घुमाया जाता है, उनकी परेड निकाली जाती है और लोग वीडियो बनाते हैं, सीटी मारते हैं, तालियां बजाते हैं, ये महिलाओं को आज़ादी मिली है। एक महिला जो एडिशनल जज होती है वो अपनी इच्छा मृत्यु की मांग करती है, यहाँ तक महिलाओं को आज़ादी मिली है। एक महिला जो बिल्किस बानो होती है जिसके अपराधियों को बाइज्जत बरी कर देता है और कोर्ट बाइज्जत बरी करके फिर बाहर का समाज उनको आके मालाएं पहनाता है, महिलाओं को इतनी इज्जत मिली है। संविधान ने जो वास्तव में महिलाओं के लिए विशेष अधिकार दिए, वो विशेष अधिकार इस देश के अंदर ना तो समान समाज ने एक्सेप्ट किए और ना ही सरकारों ने एक्सेप्ट किए। इस देश के खुद नेता जो संसद में बैठे हुए हैं, जिसमें से चालीस परसेंट नेता ऐसे हैं जिन पर रेप के केसेस लगे हुए हैं, जिसमें से घूसखोरी, भ्रष्टाचारी और अन्य कई कई कुछ नेता तो ऐसे जिन पर दस दस से पंद्रह पंद्रह अलग अलग धाराओं में मुकदमे दर्ज हैं, अलग अलग मुकदमे दर्ज हैं। तो जो जब रेपिस्ट इस देश संसद के अंदर बैठे हैं, विधानसभाओं के अंदर बैठे हैं, और जुडिशरी में जो एक महिला जज जो है अपने लिए इच्छा मृत्यु मांग रही है, ये कहते हुए कि जो उसका जो सीनियर जज है, जो डिस्ट्रिक्ट जज है, वो उनके साथ में प्रताड़ना करता है, मानसिक और शारीरिक, इसलिए वो इच्छा मृत्यु मांगती है। तो इस देश के अंदर जब सिस्टम में बैठे हुए लोग रेप के समर्थक हैं, इस देश के अंदर जब धर्म में बैठे हुए लोग रेप के समर्थक हैं, इस देश के अंदर जब हमारी मूल व्यवस्था में, जब हमारी पूजा पद्धति और हर चीज़ में ऐसे लोग शामिल हैं, हम इंद्र को पूछते हैं, हम ब्रह्मा को पूछते हैं, इंद्र ने अहिल्या के साथ दुष्कर्म किया भेष बदल के जब ऋषि चला गया बाहर, जब हम उनको देवता मानते पूजा करते हैं, हमारी मूल जड़ में महिलाओं के प्रति हिंसा है। राम अहिल्या को ठोकर मार के पत्थर से इंसान बनाते हैं, क्यों? क्या तुम हाथ नहीं लगा सकते थे? या इसका मतलब कि पत्थरों को महिला चाहे पत्थर की हो, महिला चाहे जीव हो, जिसमें सजीव हो, जान हो, वो हमेशा पुरुष की ठोकरों की है। लेकिन संविधान महिला को इक्वलिटी देता है। यहाँ जो सामाजिक व्यवस्था वो महिला को पैरों में रखती है और भारतीय संविधान इसकी इजाज़त नहीं देता। इसीलिए जब जब महिला के साथ जब जब उत्पीड़न होता, संविधान उसकी सुरक्षा में खड़ा हो जाता है।
पिछहत्तर साल के गणतंत्र के दौरान राम मंदिर बन गया है।
हाँ, राम मंदिर तक की दौड़ हमारे लोगों में बहुत ज़्यादा रही। राम मंदिर बन गया, अब कोई बीमार ना पड़ना भाई। अब इस देश के अंदर राम मंदिर से ही आप जाकर के रोटी खा लेना, राम मंदिर में जब बच्चे बीमार हो तो वहीं ले जाना, और जब आपके अंदर आपके भाई भाई में झगड़े हो तो कोर्ट मत जाना, कोई आपके ऊपर एट्रोसिटी का एक्ट वो करे, एक्शन ले तो आप कोर्ट मत जाना, आप थाने मत जाना, आप थाने जाना छोड़ दियो, कचहरी जाना छोड़ दियो। मैं तो खासकर उन दलितों से कह रही हूँ जो राम मंदिर की दिवाली मना रहे थे, भाई तुम अब कोर्ट मत जाना, कचहरी मत जाना, थाने मत जाना, अस्पताल मत जाना, अपने बच्चों को स्कूल मत भेजना, राम मंदिर जाना, वहीं पर भजन जपना और राम मंदिर के बाहर बैठ के भीख मांग लेना, क्योंकि तुम अंदर जाके पुजारी तो बन नहीं सकते, बाहर बैठ के भीख ही मांग सकते। अनाज बांट क्यों रहे हो? अनाज उगाने वाला देश है ये, ये कृषि प्रधान देश है। आप इस देश की 80 करोड़ जनता को अगर भिखारी बना करके अनाज दे रहे हो तो आप उनको निकम्मा बना रहे हो, कामचोर बना रहे हो। आप उनको जमीन दो ना, जाओ खेती कराओ, बंजर भूमि जितनी पड़ी है वितरण करके इनको, इनसे खेती कराओ ना। ये तो हल चलाने वाले लोग हैं, आज तो ये फावड़ा चलाने वाले लोग हैं, ये अब तो और भी आसान है कृषि करना। तो इन लोगों को आप मानसिक रूप से गुलाम बना रहे हैं। इन लोगों को अगर फ्री का राशन दे रहे हैं तो फ्री का मतलब ये है कि फ्री का कुछ देने का मतलब है किसी को किसी तरह से फंसाना। आप लोगों को श्रम करना सिखाइए, आप लोगों को श्रमिक बनाना सिखाइए, समय पर फसल करना सिखाइए, किस किस कि कम समय पर ज़्यादा फसलें कैसे उगाई जाएं इसके बारे में बताइए। वो गांव देहात में पड़ा हुआ आदमी, आप उसको वोट के लालच में कि वोट दे देगा तुम्हारे पाँच किलो राशन खाने के चक्कर में तुम पूरे देश की जो नस्ल है उसको बर्बाद कर रहे हो। उनमें काम करने की क्षमता खत्म हो जाएगी, जब उन्हें पाँच किलो मिलेगा तो वो क्यों काम करेंगे। वो, वो गाँव गाँव में नशा दारू सब कुछ पहुँच रहा है, दारू के ठेके पहुँचा दिए गरीब जनता के बीच में, लेकिन स्कूल खराब कर दिए गए, स्कूल बंद कर दिए गए। पहुँचाने चाहिए थे स्कूल, लेकिन पहुँचा क्या रहे हैं? दारू के ठेके, नशा पहुंचा रहे हैं। हर तरह का जो नशा है, छोटे से लेकर बड़ा तक नशा आपको गाँव में मिल जाएगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि गाँव की जनता को उन्होंने कह दिया कि आप कमाओ मत, आप नशा करो, अपने बच्चों को स्कूल मत भेजो और खाने के लिए हम राशन दे रहे हैं। तो सरकार को राशन देने के लिए नहीं बनाया गया, सरकार को रोजगार देने के लिए तैयार करते हैं। सरकार रोजगार दे, सरकार उनमें मेहनत श्रमिक बनाए, उन्हें उन्हें मेहनत का अर्थ सिखाए कि मेहनती कैसे बना जाता है, राष्ट्र निर्माण में आपके मेहनत, आपका श्रम कितना इंपॉर्टेंट है, इस बारे में उनको जागरूकता लाए। लेकिन ऐसा प्रोग्राम चलाने के बजाय हमारी सरकारें क्या करती हैं, फ्री का कुछ भी दे करके उनको पाँच साल के लिए गुलाम बनाकर रख लेती हैं। जो भारत में गणतंत्र लागू हुआ उस वक्त लाइन में खड़े लास्ट वाले व्यक्ति के लिए भी संविधान के अंदर आ, हर तरह का प्रावधान किया गया कि उनको सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक तीनों तरह की बराबरी मिले, समानता मिले। लेकिन अभी तक भी आप देखेंगे कि सरकारों की नीयत में उन गरीबों को, उन मजलूमों को, उन दलितों को उठाने का ऐसा कोई भी मजबूत प्लान या नीयत नहीं दिखाई देती है कि वो मुख्य धारा में जुड़ सकें। तो ऐसी स्थिति में इतने वर्षों के बाद भी अगर आज हम देखते हैं तो पहले यही है कि अभी भारत के लोगों में राष्ट्रीयता और राष्ट्र जो भक्ति की जो एक भाव भावना होती है, अभी वही लोगों के बीच में नहीं है। हमारी राष्ट्रीयता, हमारी राष्ट्र भावना केवल वहाँ तक सीमित है जहाँ तक हमें फ़िल्मों में गाने सुना दिए गए या फिर फ़िल्में देख ली। अगर फ़िल्में या गाने राष्ट्रीयता पे नहीं बनते तो हमारे देश के लोगों को तो पता ही नहीं चलता कि राष्ट्रीयता है क्या चीज़, भक्ति भक्ति, राष्ट्रभक्ति होती क्या चीज़ है। क्योंकि सरकारों ने ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं चलाया कि लोगों में राष्ट्रीयता आए, लोगों के अंदर एक दूसरे के प्रति प्रेम की भावना आए। जब हम अपने ही देश के लोगों से जाति के आधार पर घृणा करते हैं तो अभी हम राष्ट्रीयता नहीं सीखे हैं। जब हम किसी व्यक्ति से धर्म के आधार पर घृणा करते हैं या भेदभाव करते हैं तो अभी हमारे अंदर राष्ट्रीयता नहीं आई है। जब हम अपने ही देश की किसी बेटी या देश के किसी भी व्यक्ति के साथ हम लिंग भेद करते हैं या क्षेत्रवाद करते हैं या फिर भाषावाद करते हैं तो समझ लीजिए कि अभी आप एक राष्ट्र नहीं बने हैं। राष्ट्र का मतलब होता है जैसे हम एक राष्ट्र, जैसे एक परिवार में सारे लोग होते हैं, ए ऐसे ही बड़ी इकाई राष्ट्र होती है। जैसे परिवार छोटी इकाई होती है, ऐसी बड़ी इकाई राष्ट्र होती है। तो राष्ट्र के जितने भी नागरिक हैं आपस में सब में सौहार्द होना चाहिए, भाईचारा होना चाहिए, प्रेम का भाव होना चाहिए। लेकिन वो हमारे देश में कहीं ना कहीं जाति नाम का कीड़ा, धर्म नाम का कीड़ा, संप्रदाय का कीड़ा, ये जो हमारे दिमागों में बैठा हुआ है, जो पूरी तरीके से घुन की तरह हमारी राष्ट्रीयता को कमज़ोर कर रहा है। और इसके पीछे सबसे बड़ा जो हम अगर इसके दोषी हैं तो इस देश में राजनीतिक लीडर प्लस धार्मिक लीडर, ये दोनों लीडर कभी आपस में तो लड़ते नहीं हैं, लेकिन राजनीतिक स्वार्थ और धार्मिक स्वार्थ के चलते इस देश की आम जनता के अंदर राष्ट्रीयता की जो भावना है उसको दृढ़ नहीं होने देते। अगर मान लीजिए मुझमें, आप में, हम सब में राष्ट्रीयता उत्पन्न हो जाएगी तो हम फिर लड़ेगा कौन इस देश में, धार्मिक उन्माद कौन फैलाएगा, फिर इस देश में दलों, राजनीतिक दलों के अलग अलग लोग बटकर कैसे अलग अलग जाएंगे। जबकि भारतीय संविधान जो लोकतंत्र है, जो गणतंत्र है, गणतंत्र यही कहता है कि हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण सम, प्रभुत्व संपन्न समाजवादी राष्ट्र बनाएंगे। तो हम भारत के लोग बनाएंगे ना, लेकिन भारत के लोगों को तो बताया ही नहीं गया कि ये तुम्हारी जिम्मेदारी है, ये तुम्हारा भी कर्तव्य है, नेताओं से सवाल करना तुम्हारा कर्तव्य है, ये गणतंत्र तुम्हें इजाजत देता है। गणतंत्र का अर्थ अभी लोगों को पता नहीं है। गणतंत्र का अर्थ का अर्थ है कि जनता का राज, जनता के लिए राज होना चाहिए। हम पर कोई राजा राज नहीं करता है, हम पर कोई राजा की संतानें आने वाली हमारी किंग नहीं बनती हैं, ये हमारे राजकुमार नहीं होते हैं। हमारे यहाँ पर राजा वो बनता है जिसको जनता चुनना चाहती है, जिस जिसकी तरफ जनता की अच्छी सोच होती है, जिसकी तरफ जनता की विचार होते हैं। तो आज गणतंत्र दिवस पर हम देश के नागरिक पहले तो अपनी राष्ट्रीयता की जांच करें कि हमारी राष्ट्रीयता केवल इतनी तो नहीं है जितनी फिल्मों में या गीतों में गा दी गई। हमारी राष्ट्रीयता इससे कहीं ज़्यादा मजबूत होनी चाहिए। अगर हम राष्ट्र की भावना हमारे मन में है तो हम राष्ट्र के एक एक ईंट से प्रेम करेंगे, एक एक व्यक्ति से प्रेम करेंगे, हम एक एक वस्तु से प्रेम करेंगे। क्योंकि आज देखिए सरकारी संपत्तियों पर लोग दंगा करते हैं, चोटें पहुंचाते हैं, हमला करते हैं, क्यों करते हैं? क्योंकि सरकारी संपत्ति के बारे में वो जानते नहीं कि राष्ट्र के अंदर जब ये चीज़ें मजबूती से बनाई जाती हैं, खड़ी करती हैं, तो राष्ट्र के नागरिकों के टैक्स के पैसे से वो तैयार होती हैं और फिर नागरिक ही उन्हें क्षतिग्रस्त कर देते हैं, उन्हें ध्वस्त करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं। क्योंकि उनमें ये ये समझ या ये जो सूझबूझ है ये देश की सरकारों ने डेवलप नहीं कर पाई कि भाई ये राष्ट्र आपका है, ये नेताओं का नहीं है कि आप नेताओं को नीचा दिखाने के लिए अपने ही देश के लोगों को आप गिरा रहे हैं या कमज़ोर कर रहे हैं। कहीं देखिए बता दिया गया है कि hindu अगर आ गए तो मुसलमान खतरे में हो जाएगा। मुसलमानों को ये, hindu को ये सिखा दिया गया, अरे मुसलमान आ गए तो hindu खतरे में हो जाएगा, ये कह करके आपस में आपस में एक दूसरे पड़ोसी पड़ोसी के साथ नफरत कर रहे हैं। जहाँ मिल बांट के खाना चाहिए वहाँ पे झगड़े हो रहे हैं। देखिए, उन्हें तो अभी गणतंत्र की सही परिभाषा नहीं पता है, पहली बात। दूसरा ये है कि जो सत्ता में बैठे हुए लोग हैं उन्होंने वास्तव में जो गणतंत्र है उसको सही मायनों में अभी लागू नहीं होने दिया है। और उन जो लाइन में खड़ा पीछे जो इस देश को जिसको दमित कहा गया है, पिसा गया, दल, दलन किया गया है, जो बरसों तक जातिवाद की चक्की में पिसता रहा है, आज उस व्यक्ति को आप अगर देखेंगे तो उसकी स्थिति आज भी वैसी ही है। वो आज भी गाँव में, खेतों में कहीं ना कहीं बंधुआ मजदूरी कर रहा है। इधर आप पूर्वांचल की ओर चले जाएंगे तो वहाँ देखा कि अभी भी लोग बंधुआ मजदूरी कर रहे हैं, क्योंकि उनके अपने खेत नहीं है, उनकी अपनी ज़मीनें नहीं है, उनके पास अपने संसाधन नहीं है। देश के शक्ति संसाधन और स्रोत में जब बंटवारा नहीं हुआ है न्यायपूर्ण तरीके से, तो आप कैसे कह सकते हैं गणतंत्र? गणतंत्र का मतलब यही है कि जो गणमान्य लोग हैं, गण कौन है? इस देश की जनता, इस देश के लोग। और कौन इस देश की असली जनता है? वो भी इस देश का असली जनता है जो इस देश में सड़क पर रहता है, जो पन्नी पर रहता है, जो खेत में मजदूरी करता है, जो जो सड़कों पर झाड़ू लगाता है, जो हमारे हमारे सुबह घर आकर के कूड़ा उठा के लेके जाता है, जो हमारी सड़कें साफ करता है, उसका भी इतना ही देश है जितना इस देश में अमीर का हक है, इतना ही इसमें गरीब का भी हक है। क्योंकि अमीरी और गरीबी के आधार पर भी भेदभाव नहीं हो सकता। पर भारत की जो सरकारें, हमारे देश की जो सरकारें बनी, उन्होंने गणतंत्र का मतलब ये समझ लिया कि अमीर और धन्ना सेठों के लिए कानून बनाए जाएं, उनकी जेबें भरी जाएं, गरीब गरीब रह जाए, शोषण का शिकार बना रह जाए और कम मजदूरी में काम करने वाला रह जाए।
करीब 140 करोड़ का देश है, लेकिन उसमें से 80 करोड़ जो लोग हैं वो अभी भी गरीब हैं, उनके लिए खाने के लिए अनाज नहीं है, पाँच किलो अनाज पर वो निर्भर हैं आज की डेट में। तो देश एक तरफ कहते हैं कि तरक्की बहुत कर रहा है, एक तरफ 80 करोड़ लोगों को अनाज नहीं है खाने के लिए। आखिर किसकी कमी मानते हैं देश में इस तरह का जो माहौल है, जो गरीबी बढ़ती जा रही है?
देखिए, इसके पीछे सबसे बड़ा कारण मैं मानती हूँ धर्मांधता, अंधविश्वास। हमारा जो रुझान है वो एक तरफ हमारा उस तरफ जाता जिधर को हमारे नेता मोड़ देते हैं। हमारी खुद की सूझबूझ, हमारे खुद के मुद्दे, हमारे खुद की ज़रूरतों पर हम कभी काम नहीं करते। हमारे देश के लोग काम नहीं करते, हमारे देश के नागरिक काम नहीं करते, क्योंकि हमारे मुद्दों से हमारा उद्धार होगा, हमारे मुद्दों से हमारे बच्चों को एजुकेशन मिलेगी। जब देश में शिक्षा संस्थान ही नहीं होंगे तो आपके बच्चे पढ़ने कहाँ जाएंगे?
पिछहत्तर साल हो गए गणतंत्र को, हमारे को, देश को, लेकिन जो संविधान है, हाँ। कुछ लोग कहते हैं कि संविधान पूरी तरह से लागू ही नहीं हुआ है पिछहत्तर साल के दौरान।
देखिए, इसको इस तरह से आप जो लोग कहते हैं वो संविधान को बारीकियों से पढ़े लिखे होते हैं और वो वास्तव में समाज की और संविधान के बीच में जो अभी तक डिस्टेंस रहा उसको समझ रहे होते हैं। वास्तव में अभी तक भारतीय संविधान लागू नहीं हुआ। भारतीय संविधान यदि वास्तव में पूर्ण रूप से लागू हो जाता तो इस देश के अंदर हम जैसे लोग सड़कों पर लड़ाई नहीं लड़ रहे होते, हम जैसे कहीं बैठ करके किसी रणनीति में बैठकर रणनीतिकार बन रहे होते।
इस देश के अंदर अगर वास्तव में संविधान लागू हो जाता तो इस देश में 80 करोड़ लोगों को फ्री में राशन देने की जरूरत नहीं पड़ती। इस देश में अगर वास्तव में संविधान लागू हो गया होता तो इस देश में इलाज के लिए लोग वहाँ सड़कों पर नहीं मरते, लोग ऑक्सीजन के लिए अस्पतालों में नहीं दम तोड़ देते। इस देश के अंदर अगर वास्तव में संविधान लागू हो गया होता तो इस भारत के अंदर अभी तक जात पात और धर्म की जो तुच्छ राजनीति है ये खत्म हो चुकी होती। तो भारतीय संविधान इस देश के अंदर जिस बात को कहता है उस बात की विरोधी सोच वाले लोग सत्ता में आए, उन्होंने संविधान को किनारे रखा, अपनी जो पुरानी धर्रे पर चल रही विचार व्यवस्था थी उसको उन्होंने अपने सरकारों के अंदर लागू रखा और उसको स्थापित करने पर लगे रहे और संविधान को इग्नोर किया। लेकिन संविधान किसी को इग्नोर नहीं करता है, संविधान उनकी भी ध्यान रखता है, उनकी भी केयर करता है जो संविधान से नफरत करते हैं। और यही संविधान की खासियत है आज भी और कल भी और परसों भी, जब तक देश के अंदर दुनिया के अंदर मानवता रहेगी तब तक संविधान लोकप्रिय रहेगा। देखिए, ये वही लोग हैं जो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के टाइम पर बाबा साहब अंबेडकर को स्कूल में नहीं घुसने देते थे, और बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर आज नहीं है जो सावित्रीबाई फूले को स्कूल नहीं खोलने देते थे, जो इस देश के अंदर बुद्धा को मानवता का संदेश नहीं देने देते थे, जो इस देश के अंदर कबीर को जिन्होंने दफन कर दिया, जिन्होंने रैदास को मिलावटी कर दिया, इस देश के अंदर वही लोग हैं जो एक हजार नहीं कई हजार वर्षों से उस मानवतावादी विचारधारा को दबाने का काम कर रहे हैं, जिसमें ये कहा जाता है कि कोई नीच नहीं है। जन्म के आधार पर आप किसी को नीच कहोगे तो ये नीचता तुम्हारी है, उस व्यक्ति की नहीं है, क्योंकि वो तो जन्म वैसे ही ले रहा है जैसे तुमने अपनी माँ के कोख से जन्म लिया।
पिछहत्तर साल का गणतंत्र हो गया भारत, लेकिन अभी तक कोई दलित प्रधानमंत्री नहीं बना है, चीफ मिनिस्टर बन गए हैं, और कितना इंतजार करना पड़ेगा?
देखिए, इसके लिए तो कहीं ना कहीं इन नेताओं का ही दोष है, मैं इसमें उनका दोष नहीं कहूँगी। अगर प्रधानमंत्री नहीं बन रहा है दलित तो ये प्रधानमंत्री ना बनने की इनमें इच्छा शक्ति है। ये ये अपनी इच्छा शक्ति और अपनी एकता जो ये जब तक स्थापित नहीं करेंगे तब तक ये प्रधानमंत्री नहीं बन सकते। और मैं, जब आपने दलित शब्द लिया ना, दलित राष्ट्रपति बन जाए, दलित प्रधानमंत्री बन जाए, दलित देश का कितनी भी बड़ी शक्तिशाली या पावर या चीफ जस्टिस बन जाए, जब तक उसके अंदर अंबेडकर राइट मूवमेंट की विचारधारा नहीं होगी वो इस देश का भला नहीं कर सकता। बात है अंबेडकर राइट, बात है मानवतावादी की, बात है तर्क बुद्धि की, बात है कि जो अपने विवेक का इस्तेमाल करता हो, दूसरे के हाथ में अपना रिमोट देकर नहीं बैठा हो। इस देश के अंदर राष्ट्रपति बन गया, राष्ट्रपति के पद से तो ज़्यादा कोई महत्वपूर्ण पद नहीं है। कई बार राष्ट्रपति बना दिए गए, दलित भी बना दिया, आदिवासी भी बना दिया, ओबीसी भी बना दिया, लेकिन ऐसे ही बनाए हैं जिन्हें मंदिर में घुसने की जगह नहीं दी, जो सीढ़ी पर बैठ कर पूजा करके आए हैं, जो मंदिरों के गर्भगृह में नहीं जा सकते। आज इस राम मंदिर की जब प्राण प्रतिष्ठा हो रही है तो प्रधानमंत्री जा रहे हैं और प्रधानमंत्री जो सम्मान पुरस्कार है उसको जो है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी बांट रही है वहाँ बच्चों को। तो ये इस देश के अंदर दलित का प्रधानमंत्री बनना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आप किसी भी दलित को उठा लीजिए, बना दीजिए, बिठा दीजिए। आप गाँव में आप देखेंगे दलित के नाम पर सीट है, मेरा वो एक ठाकुर साहब का नौकर है दलित, और दलित अपने नौकर का पर्चा भरवा दिया और नौकर को गांव का प्रधान बना दिया। आज तक मैं उस गांव में कई बार चली गई, मुझे ये नहीं पता कि असली प्रधान कौन है। मेरी बात उनसे होती थी और बाद में पता चला मेरी साइकिल से जो टकरा, मेरी जो गाड़ी से टकराया था साइकिल लेकर के, मुझे बताया गया कि वही तो प्रधान है असली जो आपकी गाड़ी से टकराया था। अरे मैंने वो तो पी के घूम रहा था। बोले यही असली प्रधान था और इन्होंने अपने नौकर का पर्चा भरवा दिया क्योंकि dalit था और dalit की सीट थी। तो देखिए यहाँ तो इस देश के अंदर dalit बना दो, ओबीसी बना दो, ब्राह्मण बना दो, क्षत्रिय बना दो या वैश्य बना दो, किसी भी व्यक्ति को प्रधानमंत्री बना दो, जबकि उसकी सोच में, जब तक उसकी सोच में स्त्रियों के प्रति सम्मान नहीं होगा, जब तक उसमें मानवता नहीं होगी, संविधान को मानने का विचार नहीं होगा, इच्छा शक्ति नहीं होगी, तब तक वो इस देश का भला नहीं कर पाएगा। ये ऐसे ही सिस्टम चलता रहेगा।
कुछ लोग कह रहे हैं कि संविधान को बदलने का टाइम आ गया है।
संविधान नहीं बदलेगा, उनको अपनी मानसिकता बदलनी पड़ेगी। और संविधान इस देश के अंदर अब वैज्ञानिक दृष्टिकोण से लोग सोचने लगे हैं। जो लोग संविधान बदलने की बात कर रहे हैं, अगर वो मनुस्मृति लाएंगे तो उनकी खुद की बेटियां कहेंगी चल निकल यहाँ से, बेकार की बात कर रहा है, हमारा पाप पागल हो गया, हम तो जाकर के स्कूल में पढ़ेंगे, ये क्या कह रहा है कि जाकर देवदासी बन। अगर संविधान हट गया, मनुस्मृति लागू होगी तो स्त्रियों को स्कूल और कॉलेज में नहीं जाने मिलेगा, स्त्रियों को देवदासी बनकर, बेटियों को देवदासी बनाकर मंदिरों में छोड़ना पड़ेगा। क्या उसके लिए देश की महिलाएं तैयार हैं? अगर आप किडनैप हो जाती हैं तो आपके माता पिता आपके खिलाफ आपको ढूंढने के लिए थाने में एफआईआर नहीं लिखवाएंगे ना, आपका पति एफआईआर लिखवाने जाएगा। यह हक आप खो चुकी होंगी। अगर आप किडनैप हो जाती हैं, घर वापस लौट के आएंगी तो आपको अग्नि परीक्षा देनी पड़ेगी, जैसे सीता को देनी पड़ी थी। इस देश के अंदर अगर आप संविधान बदलने की बात करें तो पहले आपको सोच बदलनी पड़ेगी। इस बात के लिए तैयार होना पड़ेगा कि आपके घर में अगर आपकी बेटी का पति मर जाता है या आपका माँ का पति मर जाता है या आपके बहन का पति मर जाता है तो आपको अपनी बहन, बेटी, माँ सबको जिंदा चिता पर जला कर मारना पड़ेगा, क्योंकि सती प्रथा का समर्थक करता है राम राज्य और संविधान इसका विरोध करता है। अगर आपका पहला बच्चा होगा तो गंगा मैया को, खासकर दलितों के लिए बता रही हूँ, अगर आपको पहला बच्चा लड़का हो गया तो आपको गंगा में विसर्जित करना पड़ेगा, क्योंकि गंगा को समर्पित करना पड़ता था पहला बच्चा। क्या इसके लिए dalit तैयार हैं? अगर संविधान हटता है तो इस देश के अंदर किस तरह का कैसा वातावरण होगा, क्या उसकी कल्पना आप करते हैं? आप नहीं कर सकते। इसीलिए आप ये संविधान को हटाने की बात करते हैं। आपको संविधान में जो लाभ है इसका सोचना चाहिए और जो इसके हटने के बाद नुकसान है, दोनों की समीक्षा करनी चाहिए।